दोस्तों, दो नए ट्रक का कंपैरिजन video आपके लिए लेके आया हूँ। आज मैं आपको कंपेयर करके दिखाने वाला हूँ अशोक लेलैंड का रिसेंटली लॉन्च हुआ इकोमेट स्टार 1915 truck, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त लुक और नए फ्रंट फेशिया के साथ आ रहा है। इसको कंपेयर करेंगे टाटा मोटर्स के नए लॉन्च हुए LPT 1816 मॉडल के साथ। तो दोस्तों, video बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। टाटा का भी नया ट्रक है और अशोक लेलैंड का भी नया ट्रक है, तो आपको पूरा video अंत तक देखना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोज ऐसे ही मिलते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस सबसे ज़बरदस्त कंपैरिजन video को। सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे दोनों ट्रक के इंजन को। यहाँ पर दोनों ही ट्रक में आपको चार सिलेंडर वाला BS6 diesel engine लगा के दिया जाता है। अशोक लेलैंड में यहाँ पर आपको एस सीरीज़ वाला इंजन यहाँ पर लगा के दिया जाता है। वहीं टाटा मोटर्स में यहाँ पर LPT सीरीज़ वाला इंजन लगा के दिया जाता है। दोस्तों, जो टाटा मोटर्स के इंजन है ये अभी BS6 में इनमें फेज़ टू इम्प्लीमेंट कर दिया गया है और ये फेज़ टू BS6 के साथ आने लग गए हैं। वहीं जो अशोक लेलैंड के इंजन है, इसमें इन सारे इंजनों में पहले से ही BS6 को इम्प्लीमेंट कर दिया गया था। तो यहाँ पर आपको दोनों गाड़ियों में ज़बरदस्त इंजन देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करूँ इंजन की पावर की, तो Tata LPT 1816 की इंजन की पावर 158 हॉर्स पावर की रहती है। वहीं जो अशोक लेलैंड का इकोमेट 1915 truck आता है, इसकी जो इंजन की पावर रहती है वो रहती है 150 हॉर्स पावर की। तो टाटा में यहाँ पर आपको थोड़ी सी ज़्यादा पावर देखने को मिलेगी compare to Ashok Leyland, but Ashok Leyland में भी आपको यहाँ पर 150 हॉर्स पावर की काफ़ी पावर यहाँ पर देखने को मिलती है, जो इस गाड़ी को अच्छी खासी यहाँ पर टॉर्क और पावर प्रदान करता है। दोस्तों, अगर बात करें इसके टॉर्क के बारे में, तो इसमें यहाँ पर टाटा का जो 1816 आता है LPT मॉडल, इसमें 475 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। वहीं Ashok Leyland Ecomet 1915 में आपको साढ़े चार सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। तो माइनस है यहाँ पर टाटा में आपको टॉर्क भी अंतर यानी कि ज़्यादा देखने को मिल रहा है कंपेयर टू अशोक लेलैंड। तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको इंजन में यहाँ पर दोनों ट्रकों के डिफरेंस देखने को यहाँ पर मिलेगा। अगर मैं बात करूं दोनों गाड़ियों के क्लच के बारे में, तो क्लच में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। दोनों कंपनियां यानी कि टाटा मोटर्स और अशोक लेलैंड 330 एम एम डाया का क्लच अपने अपने ट्रकों में यूज करती है। तो आपको एक जैसे साइज़ के ट्रक दोनों कंपनियों में देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगर बात करें दोनों गाड़ियों के गियर बॉक्स के बारे में, तो गियर बॉक्स में भी आपको डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। दोनों ही गाड़ियों में आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स लगा के दिया जाता है, जिसमें छः फॉरवर्ड यानी कि आगे की तरफ जाने के लिए और एक रिवर्स यानी कि एक पीछे की तरफ जाने के लिए गियर यहाँ पर लगा के दिया जाता है। अगर मैं बात करूँ दोनों ट्रकों के केबिन के बारे में, तो दोनों ही कंपनियाँ आपको डे कैबिन और स्लीपर कैबिन का ऑप्शन देती है। तो यहाँ पर आपको कैबिन में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, बट कैबिन के जो लुक और कैबिन के फीचर्स हैं उनमें आपको अंतर देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट अगर बात करें दोनों ट्रकों के यहाँ पर स्टीयरिंग के बारे में, तो दोनों ही ट्रकों में आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग यहाँ पर कंपनियाँ लगा के देती हैं। हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग होने के कारण ड्राइवर के लिए ईजी हो जाता है लंबी डिस्टेंस में ट्रक को ड्राइव करना और बहुत आराम से ड्राइवर ड्राइव कर सकता है। अगर मैं बात करूँ दोनों ट्रकों के सस्पेंशन के बारे में, तो टाटा के L P T eighteen sixteen में फ्रंट में आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन और अशोक लेलैंड में भी आपको फ्रंट में यहाँ पर लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन यहाँ पर लगा के दिया जाता है। तो दोनों में आपको मजबूत सस्पेंशन यहाँ पर लगा के दिया जा रहा है। अगर मैं बात करूँ रियर सस्पेंशन की, तो यहाँ पर अशोक लेलैंड के ट्रक में और टाटा मोटर्स के ट्रक में रियर साइड में आपको एक जैसा सस्पेंशन देखने को मिलेगा। दोनों ट्रक में आपको रियर साइड में भी semi elliptical leaf spring suspension यहाँ पर लगा के दिया जाता है। तो फ्रंट और रियर और दोनों ट्रकों में एक ही जैसा सस्पेंशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों ट्रकों के ब्रेक सिस्टम के बारे में, तो यहाँ पर एयर ब्रेक्स आपको लगा के दिए जाते हैं। यहाँ पर एयर ब्रेक्स होने के कारण इन गाड़ियों का जो ब्रेक का मेंटेनेंस मेंटेनेंस रहता है बहुत सस्ता रहता है और गाड़ियों की जो ब्रेकिंग इफिशियंसी रहती है वो भी अच्छी खासी रहती है। दोस्तों ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करेंगे तो टाटा का जो 1816 LPT मॉडल आता है, इसका ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि GVW रहता है 17.7 टन का। वहीं जो अशोक लेलैंड का इकोमेट 1915 नया ट्रक ये अभी रिसेंटली लॉन्च लॉन्च हुआ है, इसका जो GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट आ रहा है वो आ रहा है 18.5 टन यानी कि साढ़े अठारह टन का यहाँ पर आपको GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट की पासिंग देखने को मिलेगी। तो अशोक लेलैंड में आपको यहाँ पर कम हॉर्स पावर के साथ और कम टॉर्क के साथ ज़्यादा GVW का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। और वहीं बात करें इनके पेलोड कैपेसिटी के बारे में, तो टाटा का जो L P T eighteen sixteen आता है इसकी पेलोड कैपेसिटी रहती है 12 टन की। वहीं जो अशोक लेलैंड का इकोमेट 1915 आता है इसका पेलोड कैपेसिटी रहता है लगभग साढ़े बारह टन का। दोस्तों हम जो आपको पेलोड कैपेसिटी बता रहे हैं बेस्ड ऑन इंटरनेट research बता रहे हैं, एग्जैक्ट पेलोड कैपेसिटी के लिए आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप दोनों कंपनियों के शोरूम में जाके पता ज़रूर कीजिए। video में आगे बढ़ते हैं, कंपेयर करेंगे कुछ और स्पेसिफिकेशंस को, बात करेंगे दोनों गाड़ियों के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में। Tata L P T eighteen sixteen का फ्यूल टैंक 160 लीटर का रहता है, वहीं Ashok Leyland Ecomet 1915 का फ्यूल टैंक एक लीटर का रहता है। तो यहाँ पर फ्यूल टैंक में अशोक लेलैंड आपको आगे दिखाई देता है। हाँ, फ्यूल टैंक की कैपेसिटी को कंपेयर करने से हमें पता चल रहा है कि अशोक लेलैंड में आपको बड़ा फ्यूल टैंक लगा के दिया जा रहा है। दोनों ही कंपनियों के फ्यूल टैंक की कंस्ट्रक्शन की बात करूं तो दोनों ही कंपनियां आपको यहां पर मेटल फ्यूल टैंक लगा के देती हैं। तो यहां पर आपके पास एक एडवांटेज रहता है मेटल फ्यूल टैंक का, बट इसमें रस्ट लगने के चांसेस रहते हैं। दोस्तों video में बात करेंगे दोनों गाड़ियों के यहाँ पर लोडिंग स्पैन के बारे में। टाटा में अभी आपको यहाँ पर एक लोडिंग स्पैन देखने को मिल रहा है जो आपको 22 फीट मिल रहा है। फ्यूचर में कंपनियाँ और भी कंपनी और भी लोडिंग स्पैन्स को लॉन्च करेगी। वहीं जो अशोक लेलैंड का 1915 आ रहा है इसमें आपको दो लोडिंग स्पैन देखने को मिल रहे हैं, 22 फीट का और 24 फीट का। हो सकता है कि अगर कम, कोई कस्टमर रिक्वायरमेंट दे तो कंपनी यहाँ भी लोडिंग स्पैन को कम या ज़्यादा भी कर सकती है। तो यहाँ पर आपको लोडिंग स्पैन में दोनों ट्रकों में अंतर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अभी टाटा में सिर्फ एक ही लोडिंग स्पैन अवेलेबल है, बट कि जो अशोक लेलैंड आपको दो ऑप्शंस के साथ ये ट्रक दे रहा है।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे दोनों गाड़ियों के नेक्स्ट स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो बात करेंगे दोनों गाड़ियों के टायर्स के बारे में। यहाँ पर Tata L P T eighteen sixteen में आपको two ninety five by ninety R twenty के टायर्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट में आपको दो टायर और रियर यानी कि पीछे की साइड आपको चार टायर और यहाँ पर एक साइड माउंटेड स्पेयर टायर भी टाटा मोटर्स आपको देता है। वहीं जो अशोक लेलैंड का Ecomet nineteen fifteen truck fifteen truck आता है, इसमें भी आपको two ninety five by ninety R twenty के टायर्स देखने को मिलेंगे। इसमें भी फ्रंट में दो, रियर में चार और एक स्पेयर टायर आपको अशोक लेलैंड देता है। दोस्तों, अगर बात करूं दोनों ट्रकों के माइलेज के बारे में तो Tata L P T eighteen sixteen में आपको लगभग छः किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिल सकता है। वहीं जो अशोक लेलैंड का Ecomet star nineteen fifteen truck आ रहा है, इसमें लगभग छः से सात किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों, जो हम आपको ये ट्रकों का माइलेज बता रहे हैं, बेस्ड ऑन इंटरनेट research आपको ये बता रहे हैं। एग्जैक्ट माइलेज के लिए आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप दोनों कंपनियों के शोरूम में जाके पता कीजिए। हम आपको जो माइलेज बता रहे हैं या आपको बेस्ड ऑन इंटरनेट research हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों, अब फाइनली बात करते हैं दोनों ट्रक्स के प्राइस के बारे में। तो टाटा का L P T eighteen sixteen लगभग 26 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस से यहाँ पर आपको मिल सकता है। वहीं जो अशोक लेलैंड का Ecomet 1915 है, ये लगभग 28.5 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस में आपको मिल सकता है। दोस्तों, जो हम आपको प्राइस बता रहे हैं ये भी बेस्ड ऑन इंटरनेट research बता रहे हैं। अगर आप एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप नियरेस्ट अशोक लेलैंड के और नियरेस्ट टाटा मोटर्स के डीलरशिप में विजिट करके पता कर सकते हैं। हम आपको ex showroom price based on internet research बता रहे हैं, इनमें वेरिएशन हो सकता है क्योंकि एक्स शोरूम प्राइस और इंटरनेट का जो research का प्राइस रहता है और वो compare to on road price बहुत ज़्यादा वेरिएशन उसमें आपको देखने को मिलेगा। video कैसा लगा comment सेक्शन में बताइए। video को देखने के लिए धन्यवाद।